अगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे प्रार्थना है ख्रम्या सोचें, आप डेटा एंट्री ऑपरेटर यानी बाबू बनना चाहते हैं या अकाउंटेंट आप टैली का अधूरा ज्यान प्राप्त करना चाहते हैं या उसके विद्वान बनना चाहते हैं यदि आप accountant या विद्वान बनना चाहते हैं तो हमारा आपसे निवेदन है इस वीडियो सिरीज की सभी वीडियोस को एक एक करके क्रमानुसार ही देखें वीडियोस को क्रमानुसार देखने के दो तरीके हैं पहला है हमारी वेबसाइट द्वारा और दूसरा हमारे यूट्यूब चैनल की प्ले लिस्ट द्वारा टेली के इस वीडियो सिरीज के आज की अध्याय में हम बताएंगे अकाउंट क्या है और ये अकाउंट कितनी प्रकार के होते हैं जैसा कि हमने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि डवल एंट्रे सिस्टम में प्रत्ते कंलेंदे दो खातों को प्रभावित करता है साथ ही अकाउंट की परिभाषा भी बताई थी पर अकाउंट के प्रकार समझने के पहले हमें आइसा लगता है कि अकाउंट की परिभाशा आपको यहां पर एक बार फिर से बता दें तो पहले आप यह समझते हैं कि खाता क्या होता है जब किसी व्यक्ति, विशेश, वस्तू, सेवा या आयवे इत्यादी से संबंधित, समस्त लेंदें एक निश्यत स्थान पर तिथिवार और नियमा नुसार रखे जाते हैं तो उसे उसका खाता यानि अकाउंट कहते हैं किसे के खाते के दो पक्ष होते हैं, डेबिट साइड यानि नाम पक्ष और क्रेडिट साइड यानि जमा पक्ष डेबिट साइट बाई तरफ होता है और क्रेडिट साइट डाई तरफ होता है हम इसे एक उधारन से समझ लेते हैं जैसे हमने राम से एक लाख रुपए उधार लिए और तुकडों में उसे वापस चुका दिए देखे राम का खाता कुछ इस तरह से दिखेगा खाते तीन प्रकार के होते हैं व्यक्तिगत खाते यानि पर्सनल अकाउंट्स व्यक्ति संस्था या उनके प्रतनिधी से संबंधित खातों को व्यक्तिगत खाते कहते हैं इन्हें तीन श्रिणियों में बाटा गया है पहला है प्रकृतिक या स्वाभविक खाते यानि नैच्रल पर्सनल अकाउंट्स सुरिष्टि के सुरिजन के द्वारा व्यक्ति बना हैं ये प्रकृति प्रदत्थ है अता सभी व्यक्तियों के नाम से संबंधित खाते जैसे राम, श्याम, मोहन, व्यापार के स्वामी का पुड़ी हुई निगम और संस्थाओं से संबंधित खाते आते हैं जैसे बीमा, बैंक, व्यापारिक संस्था, सभी लेंदार और देंदार इत्यारी तीसरह है प्रतिनिधित्व खाते, representative personal accounts प्रतिनिधित्व खाते व्यक्तिया समू का प्रतिनिधित्व करते हैं जैसे अदत यानी outstanding वेतन का खाता जो उस कर्मचारी के खाते का प्रतिनिधित्व करता है जिसकी salary due हो चुकी है यानी देना थी पर दी नहीं गई सिर्फ उसका provision कर लिया गया है ये तो हमने बात की personal accounts की अब हम देखते हैं दूसरी प्रकार के खाते जिनको हम कहते हैं real accounts यानि वास्तविक खाते ऐसे खाते जो अधिकार और संपत्ती से संबंधित होते हैं वास्तविक खाते कहलाते हैं इन्हें दो शर्णियों में बाटा गया है मूर्द खाते यानि tangible real accounts जिन संपत्तियों को छुआ जा सके उन्हें मूर्द संपत्ती कहते हैं और इनके खातों को मूर्द खाते जैसे बिल्दिंग अकाउंट, फरनीचर अकाउंट, वीकल अकाउंट, मशीनरी अकाउंट, कैश अकाउंट, इत्यादी दूसरा है इसमें अमूर्द खाते यानि intangible real accounts जिन संपत्तियों को छुआ न जा सके उन्हें अमूर्द संपत्तियां कहते हैं और इनके खातों को अमूर्द खाते जैसे goodwill, trademark, patents, copyrights, इत्यादी तीजरे टाइप के खाते हैं नाम मात्र के खाते यानि nominal accounts ऐसे खाते जो income and expenses तथा profit and loss से संबंधित होते हैं nominal accounts कहलाते हैं जैसे की purchase account, sales account, interest account, discount allowed, discount receive, salary account, depreciation account, advertisement, expenses, insurance account, इत्यादी इस तरह के खातों की अवधी मात्र एक वर्ष रहती है वर्ष के अंत में इस तरह के सभी खातों को trading and profit and loss account में ट्रांसफर करके बंद कर दिया जाता है इस वीडियो में आपने जाना की account क्या है और accounts कितने प्रकार के होते हैं अगली वीडियो में हम बताएंगे कि golden rules of accounting क्या है